डिप्रेशन के सिकार लोगों के लिए भागलपुर में खुलने जा रहा है टेली मानस सेंटर 24 गंटे मांसिक रोग्यों की की जाएगी कॉंसलिंग मांसिक रोग्यों की इलाज के लिए भागलपुर में टेली मानस सेंटर जल्द खोला जाएगा यहां पर 24 घंटे मरीजों को कॉंस्लिंग की सुविधा मिलेगी जवाहरलाल नहिरू medical college अस्पताल में यह सुविधा अगले महिने के अंतक सुरू होने की उमीद है पटना में भी मरीजों के लिए यह सुविधा बहाल है मरीजों के लिए 24 गंटे कॉंसलिंग करने एक वाली टीम मौजूद रहेगी जब भी मरीज फोन करेगा तुरंट उसकी मदद की जाएगी खास बात यह है कि कॉंसलिंग के दौरान लोग अपने मन की बात क्या पाएंगे जिसे सारोजनिक नहीं किया जाएगा जरूरत के अनुशसार मरीजों की डौक्टर से बात भी कराये जाएगी मयागंज अस्पताल में रेडियोलोजी विभाग के पास एक हॉल है वहीं पर इस सेंटर को तयार किया जा रहा है निमहांस मेडिकल कॉलेज की टीम ने 18 कॉंसलर को ऑनलाइन ट्रेनिंग भी दिया है कि कैसे डिप्रेशन की मरीजों की कॉंसलिंग करनी है 2020 से पहले मेडिकल कॉलेज अस्पताल के OPD में हर महीने 700-800 मानसी क्रोगियों का इलाज होता था लेकिन कोरोना के बाद हर माह 12-13 मरीजों का इलाज हो रहा है 30 बेट का मानसी क्रोग विभाग 10 बेट के नसा मुक्ती केंदर ही मरीजों से हमेशा भरार रहता है टेली मानस सेंटर में मौझूद काउंसलर ऑनलाइन कंप्यूटर स्क्रीन पर देखते रहेंगे कि कौन कहां से बात करना चाहा रहा है उसी अधार पर काउंसलिंग की जाएगी उससे बाचित की अधार पर उसके मन की बातों को निकालने का प्रयास किया जाएगा इससे पता चलेगा कि वह व्यक्ति किन किन कारोनों से डिप्रेशन में है फिर उसी तरज पर काउंसलर जवाब देंगे अगर वह संतुष्ट हो गया तो ठीक है अन्य था उस व्यक्ति को किसी नज़्दी की सरकारी अस्पताल में भरती करवा कर मेडिकल कॉलेज अस्पताल बुलवा कर इलाज भी किया जाएगा अभी आसपास के जीलों से आने वाले मरीजों को ओपरटी में डॉक्टर चेक अप करते हैं जिने भरती करने की जवरत होती है उसे भरती कर लिया जाता है इस सेंटर को खोलने से कई लोगों की जान बच सकेगी